सबसे पहले आप सभी को स्वतनता दिवस की दिल से हार्दिक सुप कामना है तो जैसा कि आप सभी जानते हैं आज हमारा 74 इनेपेंडनेस डे है और आज हम सभी स्टुडेंट्स अपने स्कूल को बहुत ही ज्यादे मिस कर रहा है तो मेरा नाम खुशी सिंग है और मैं खोदे के स्टुडेंट हूँ और प्रती वर्स मैं अपने विद्याले में सांस्कृतिक कारेकरमों में पाटिसिपेट कर दिया हूँ और चुकि आज हमारे स्कूल वगरा बंच चल रहा है कोरोना पैंडेमिक की वर्स से तो आज मैं अपने चोटे जी यूटूब चैनल बीड्स आप बोर्ड पर जो कि मैंने कुछ दिन पहले ही शुरू किया है उस पर आप सभी के लिए कुछ इंट्रेस्टिंग समझदार देशबक्ती कविताय और शेर लेकर आए हूँ ठीक है करती हूँ भारत माता से गुजारिस कि तरी भक्ती के सिवा कोई बंदगी ना मिले हर जनम मिले हिंदुस्तान की इस पावन धरा पर या फिर कभी जन्दगी ना मिले अब हमारा देश जो है एक विभिनताओ का देश है तो मैं एक शायरी जो है अपने हिंदु मुस्लिम भाई उपर बोलना चाहूंगी ठीक है तो संस्कार और संस्कृती की शान मिले ऐसे हिंदु, मुसलिम और हिंदुस्तान मिले ऐसे मंधिर में अल्ला और मसिद में राम मिले जैसे जमाने भर में मिलते हैं आशिक कई, मगर वतन से खुपसूरत कोई शनम नहीं होता नोटों में लिपटकर सोने में सिमट कर भी मरे हैं कई, मगर तिरंगे से खुपसूरत कोई कफन नहीं होता जब तक रहे धड़कती नस एक भी बदन में हो रक्त बूंद भर भी जब तक हमारे तन में छीने पाये न हमसे कोई ये प्यारा वतन हमारा छूटे स्वदेश की ही सिवा में ये तन हमारा मुझे न तन चाहिए न धन चाहिए बस अमन से भरा ये वतन चाहिए जब तक जिन्दा रहों इस मात्र भूमी के लिए और जब मरूं तो तिरंगा कफन चाहिए फना होने की इजाज़त ली नहीं जाती और ये वतन की मुहबबत है जनाब पूछ कर की नहीं जाती सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोड कितना बाजवे कातिल में है वक्त आने पर हम तुझे बता देंगे ऐ आस्मा हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है तैरना है तो समंदर में तैरो नदी और नालो में क्या रखा है और इश्क करना है तो वतन से करो और रो में क्या रखा है दामने अर्ज वतन चाक नहोने देंगे फर्ज के कर्ज को बेवाक नहोने देंगे एए हिंदोस्तां एए हिंदोस्तां तेरे अस्मत जिस्मत की किसम तेरे आचल को हम कभी नापाक नहोने देंगे क्या चल को हम कभी नापाक ना होने देंगे क्यों मरते हो सनम बेवफा के लिए डुपटा नहीं देगी कफन के लिए क्यों मरते हो सनम बेवफा के लिए डुपटा नहीं देगी कफन के लिए अरे मरना है तो मरो वतन के लिए तिरंगा मिलेगा सबको कफन के लिए फौजों की जिंदगी होगी गमों का आशियाना होगा न जाने कब ये सरीर गोलियों का निशाना होगा जाएंगे फौज में फौज ही हमारा वतन होगा मर जाएंगे वतन पर वर्दी ही हमारा कफन होगा फ्रेंड्स मैं अब आपको कुछ गा कर सुनाना चाहती हूँ ठीक है तो आपको कैसा लगेगा आप उसे कमेंट सेक्षन में जरूर बताएगा ठीक है हे इश्वर मालिक हे शक्ति रूप हे गुडागात सभ्यताय सस्वी हो जाए मानवतां का फैले प्रकास सव दिव्य द्रिष्टि के पोशक हो कर दूप द्रिष्टि का सर्वनास इतिहास गढ़े जाए प्रतिपल प्रिष्टों में अकलंकता रहे जनता का अनुशीलन हो मानों को पत का पता रहे हर एक बाली का विदुशी हो हर बालक नीत निधान रहे फहराय तिरंगा अंबर में मा का धानी परिधान रहे ये दुनिया चाहेगी धरती पर संस्कृतियों का सम्मान रहे जब तक सूरज चंदा चमके तब तक कि ये हिंदोस्तान रहे अब मैं एक छोटी से कविता के रूप में एक चाला इनकी कविता के रूप में आपको अपने भारत देश की परिभाशा बताना चाहती हूं ठीक है तो हमारा भारत देश क्या है ठीक है खड़ा नगराज धरती के समुनत भाल जैसा है यहां की संसकृती का रूप सुबटक साल जैसा है कोई उपमा में सारे विश्व को कह दे अगर सिवाला तो हमारा देश पावन आरती के थाल जैसा है अब अंत में मैं आपको एक बहुत ही जवर्दस्ट से रूप सुनाना चाहूंगी जो मेरे दिल के बहुत ही करीब है ठीक है तो मैं उसको सुनाती हूं आपको मुझे पूरा भरुसा है कि आपको बहुत ही अच्छा लएगा ठीक है सन्विधान की जंजीरों में जकड़ी है कानून की बोली दिन दाड़े दुन्या वाले खेल रहे हैं खून की होली अदालत की ये कैसी रिती ये कैसा न्याय हो रहा बेगुना को सजा मिल रही जालिम चैन की नित सो रहा ये कैसी कानून की नगरी जिसमें बधी ये पाप की गट्री रखवाले मालिक बन बैठे कानून बन गया बली की बकरी सपनी में जो सोचा था आज की युग में वही हो रहा सपनी में जो सोचा था आज की युग में वही हो रहा कोई खाय हलवा पुड़ी कोई भूखे पेड़ सो रहा वीर सहीदों ने दी थी जिस देश के खातिर कुरबानी स्वार्थ के खातिर आज ने ताउने फेरा उस पर पानी राजनीती के सतरंजों में फसा हुआ है देश अमारा नेता अपना अपना सोचे कैसे होगा अब गुजारा वीर सहीदों ने दी थी जिस देश के खातिर कुरबानी स्वार्थ के खातिर आज ने ताउने फेरा उस पर पानी जनता रूठे देश तूटे इसका किसी को ध्यान नहीं मान अवता की चिता जल रही सिध्धानतों का ज्यान नहीं खुद को खुदा समझ बैटे हैं भारत की जागीर वक्त बदलते देर न लगी पल में राजा हुए फकीर जातिवाद का बोकरवीज राजनीती को चला रहे हैं यही दसा रही अगर एक दिन ऐसा आएगा भरस्त अचारी नेताउका नाम और निशान मिर्जाएगा सोच एक सिध्धानतने ग्यदीनेताउका हो जाएगा सोच एक सिध्धान निक यदिनेताव का हो जाएगा भारत फिर से चमकेगा सोने की चिडिया कहलाएगा धन्यवाद तो इसी के साथ हम अपने इस वीडियो को खतम करते हैं और एक चीज़ को मैं भूली गई जो आज हम सारे स्टुडेंट्स और मैं तो जो उसे बहुत ही ज्यादे मिस कर रही हूँ वो हमारे स्कूल की प्यारी सी जलेवी जो हमें साल में सिर्फ दो ही बार मिलती है और इस बार तो उसे कोरोना पैंडेमिक ने ले लिया तो मैं आपको ऑनलाइन जलेवी तो खिला नहीं सकती तो इसलिए मैंने सोचा यहाँ पर जलेवी के कुछ इमेजेज लगा देती इसे खा कर अपना आप अपना मूँ तो मिठा नहीं कर सकते है पर इसे देख कि आप अपना दिल जरूर मिठा कर सकते हैं ठीक है तो इसी के साथ यह इस वीडियो को खतम करते हैं once again a very happy independence day to all of you stay safe stay happy join one day मातरम happy independence day